आपका स्वागत है द रणवीर शो क्लिप्स में। बस देखते रहो और सीखते रहो। हर साल जब शार्क टैंक की शुरुआत होती है भारत में, तब लोगों का इंटरेस्ट business में बढ़ जाता है। पर लोग आजकल business के बारे में सिर्फ जानने लगे हैं। हर किसी को ये पता है कि कैपिटल जैसी चीज़ होती है, investors होते हैं, इक्विटी नाम की एक चीज़ होती है। बहुत कम लोगों को वीसी सर्कल्स के बारे में पता है। तो आज आपके थ्रू हम वीसीज के बारे में जानेंगे। पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगा, अर्चना, आप कैसे हो?
मैं बहुत बढ़िया हूँ और ज़रूर आई थिंक बहुत अच्छी बात है कि बहुत लोगों को अगर ये इस चीज़ में उत्सुकता है, जानने की जिज्ञासा है, तो बहुत अच्छी बात है। बिकॉज़ जितने लोगों को ज़्यादा पता चलेगा उतना ये जो सारा फील्ड है वो बड़ा होता जाएगा और इस देश के लिए वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे को जॉब क्रिएटर्स चाहिए, वेल्थ क्रिएटर्स चाहिए, नौकरी ढूँढने वाले थोड़े से कम चाहिए।
हम्म, हर कोई फेसबुक के बारे में जानता है, इंस्टाग्राम ऑब्वियसली जानता है, स्नैपचैट, एप्पल, इन सारे कंपनीज ने वीसीज के साथ मिलकर अपनी कंपनीज को ग्रोथ दिलवाई है। uh, पर इसका लॉजिक एग्जैक्टली क्या होता और एक्चुअली इस लॉजिक को और गहराई से समझने के लिए maybe let's reference Shark Tank. मतलब शार्क टैंक को लेकर एज एन एग्जाम्पल आप वीसी सिस्टम को समझा सकते हो, तो अप अप टू यू.
तो आप जो शार्क टैंक में आप जिन लोगों को शार्क्स को देख रहे हैं वो अपने खुद के पैसे लगा रहे हैं, ठीक है।
जी।
तो उनको टिपिकली एंजल इन्वेस्टर बोला जाता है। उसका ये मतलब होता है कि वो बहुत जल्दी आते हैं किसी कंपनी में। उसका और ये विस्तार से अगर मैं समझाऊँ तो उसका ये मतलब होता है कि जैसे आपके पास कोई आइडिया है या आपने थोड़ा कुछ बनाया है अपनी कंपनी में, तो आप एंजल इन्वेस्टर के पास जा सकते हैं जो आपसे कुछ सवाल पूछेगा और या पूछेगी और उसके आ, आ, उसको देख के फिर वो आपको इन्वेस्टमेंट देंगे, ठीक है। जो वीसी होता है जिसका फुल फॉर्म वेंचर कैपिटल है, उसका ये मतलब होता है कि मेरे जैसे जो लोग हैं, जो मैं वेंचर कैपिटलिस्ट हूँ, मैं लिमिटेड पार्टनर्स होते हैं, जिसका मतलब होता है कि वो मेरे investors होते हैं, मैं उनसे पैसा रेज करती हूँ पहले, और आ, आपको सेबी से आपको लाइसेंस लेना पड़ता है ये सब करने के लिए। तो इसको ब्लाइंड पूल ऑफ कैपिटल बोला जाता है। जिस तरह की वीसी मैं हूँ, उसका ये मतलब होता है कि जो मेरे एलपीज मुझे पैसे दे रहे हैं उनको ये नहीं पता होता है मैं कहाँ पे इन्वेस्टमेंट करूँगी, तो वो डिसीजन मेरा होता है। तो उस डिसीजन लेने के लिए मुझे बहुत काम करना पड़ता है। पहले आ, मेरे investors को कन्विंस करने के लिए मुझे बहुत काम करना पड़ता है, बहुत मुश्किल का काम होता है to be able to raise money. तो और हर एलपी जो होता है वो पूछता है कि मैं आपको क्यों पैसे दूँ, और मेरे को जो रिटर्न उनको देना पड़ता है it has to beat stock market, इन्फ्लेशन या कोई भी एसेट क्लास जो ऐसा है जहाँ पे उनके पैसे ज़्यादा अच्छी तरह से ग्रो कर सकते हैं और रिस्क कम है।
हम्म।
तो क्योंकि बहुत सारे वीसीज अर्ली स्टेज में जाते हैं, अर्ली स्टेज का मतलब होता है कि business में बहुत कम चीज़ें अभी डिफाइन हुई होती हैं, तो रिस्क बहुत ज़्यादा होता है।
हम्म।
और वीसी जो एसेट क्लास है एलपीज़ के लिए नॉन लिक्विड है, इसका मतलब आप निकल नहीं सकते, उसका एक डिफाइंड पीरियड होता है, दस साल बारह साल, राइट। तो दस साल तक वो वीसी एलपी को पैसे नहीं दिखेंगे कि वो पैसे आएंगे नहीं आएंगे, तो ये सारी अनसर्टनिटी होती है। तो वो हो गया कि मैंने पैसे ले आई मैं अपने एलपी से, अब मेरे को देने हैं startups को, राइट।
जी।
तो अब मुझे बहुत काम करना है क्योंकि मुझे मेरे पास रेगुलेटर है, क्योंकि मैंने लाइसेंस लिया हुआ है, तो उस दायरे में मेरे को रहना पड़ता है। और वो पैसे लेने के लिए मैंने एक पीपीएम फ्लोट करा होता है, इसका मतलब होता है कि उसमें मैं अपनी सारी स्ट्रैटेजी बताऊंगी उन आ, मेरे एलपीज़ को, राइट। तो मुझे इन्वेस्टमेंट जो करनी है उसी दायरे में करनी पड़ती है, अदरवाइज़ वो मेरे एलपी मेरे को बोल सकता है कि आपने तो मेरे से पैसे लिए थे ये बोल के कि आप इन जगहों पे इन्वेस्ट करेंगे, पर आप तो किसी और जगह पे कर रहे हैं, तो ये क्यों कर रहे हैं?
हम्म। हम्म।
तो वो सारा जो कम्युनिकेशन कॉन्वर्सेशन एलपी के साथ बार बार करना पड़ता है, क्योंकि you don't want कि एलपी नाराज़ हो जाए और बोले कि भैया मैंने तो पैसे एक चीज़ के लिए दिए और आप दूसरी चीज़ कर रहे हो।
जी।
सो फॉर एग्जाम्पल अगर मेरी स्ट्रैटेजी है कि मैं अर्ली स्टेज में डालूंगी, पर मैंने बोला कि मैं थोड़ा सा रेवेन्यू देखूंगी कंपनी में, राइट, और मैंने डालना शुरू कर दिया सौ करोड़ वाली you know annual run rate वाली कंपनी में, तो मेरा एलपी will say ना कि आप इतनी बड़ी कंपनी में क्यों पैसा डाल रहे हो, because आपका entry price into that company will be higher and therefore your exit is different. तो फिर मेरे को फिर से समझाना पड़ेगा एलपी को कि मैंने ये डिसीजन क्यों लिया। सो मेरे को उस दायरे में रहना पड़ता है। तो बहुत फाउंडर्स थोड़े से गुस्सा हो जाते हैं जब एक वीसी उनको मना करता है, क्योंकि कभी-कभी उस दायरे में वो नहीं फिट कर पाते हैं। तो थोड़ा सा इट इज़ ऑल्सो बिकॉज मेरे को अपने एलपीज़ को जो मैंने प्रॉमिस करके जो पैसा लिया, I have to stay true to that.
Okay.
तो मेरे वो भी बहुत ज़रूरी है।
एक
So just to complete this thought, इसलिए जो अलग चीज़ होती है वीसी और एंजल में, बहुत इंस्टीट्यूशनलाइज जो कैपिटल बोलते हैं कि भैया आपको इतना मिलेगा, एक स्ट्रैटेजी होती है कि अगला राउंड भी मिल सकता है। हम एक चीज़ बोलते हैं प्रोरेटा, जो अगले राउंड में हम कंपनी को आ, अपने प्रोरेटा के बेसिस पे हेल्प करते हैं। तो जो एंजल्स होते हैं वो पर्सनल डिसीजन ले रहे होते हैं।
हम्म।
हम एक इंस्टीट्यूशन, सो हमारी एक इन्वेस्टमेंट कमेटी होती है, तो और फिर उसके बाद फाइनली जो हम आ, अलग करते हैं, हम बहुत सपोर्ट करते हैं, बिकॉज आई मेरे को उस डील में से पैसे बनाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मेरे को वापस करने होते हैं, राइट।
जी।
एंजल पे वो नहीं होता है प्रेशर, क्योंकि वो खुद का पैसा होता है और बहुत छोटा अमाउंट होता है। तो आपके पाँच लाख दस लाख you know चले भी गए तो आपको इतना उसमें दर्द नहीं होगा या आपको किसी को जवाब नहीं देना पड़ेगा।
जी।
तो ये सब है।
ओके, uh, मैं मेरे नज़रिए से एक कॉलेज स्टूडेंट के पर्सपेक्टिव से भी थोड़ा सा समझा दूंगा।
हम्म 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 हम्म।
And please correct me जहाँ भी मैं कुछ गलत कह रहा हूँ। ओके तो बेसिकली मान लो एक कॉलेज स्टूडेंट या यंग एंटरप्रेन्योर के नज़रिए से उनका एक तगड़ा business आइडिया है। आइडियाज़ बहुत सारे लोगों के होते हैं एग्जीक्यूशन बहुत लोग कर नहीं पाते। पर मान लो किसी ने एग्जीक्यूशन की शुरुआत कर दी एक तगड़ी टीम बना ली या एक तगड़ा को फाउंडर मिल गया और मेहनत करने की आ, वो ड्राइव है उनके दिल में। अब उनके पास पैसे नहीं है इस आइडिया को एग्जीक्यूट करने के लिए। अक्सर लोग आ, उस पॉइंट तक आकर रुक जाते हैं।
You know एक फाउंडर के साथ बैठना ना उससे बढ़िया चीज़ नहीं हो सकती है।
जी।
देखिए आप रियल एस्टेट में मतलब ईंट दीवारों पे पत्थर पे पैसा लगाना में मतलब कोई मज़ा नहीं आता है।
जी।
वो फाउंडर की एनर्जी उसके नए आइडियाज़ एग्जीक्यूशन एक जो कंपनी बनती है ना नीचे से ऊपर वो जो मज़ा है वो जो नशा है वो और किसी में नहीं है।
जी। जैसे बॉलीवुड फिल्म्स में ना कभी एक सीन होती है जहाँ एक डायरेक्टर प्रोड्यूसर एक यंग एक्टर को मिलता है और कहता है कि मैं तेरे को स्टार बना दूँगा स्टार। एंजल इन्वेस्टर का रोल ये होता है कि उन्होंने खुद पैसे बनाए हुए हैं लाइफ में और वो ये चाहते हैं कि कोई और अब उनके पैसों के थ्रू ग्रो करे।
हाँ। हाँ बिल्कुल।
और, और भारत में बहुत सारे एंजल्स हैं कुछ खराब एंजल्स भी होते हैं so you have to be very careful बहुत सारे अच्छे एंजल्स होते हैं। और स्पेशली जब कोई यंग एंटरप्रेन्योर होता है या कॉलेज एंटरप्रेन्योर होता है जिनको इक्विटी के बारे में ज़्यादा समझ नहीं है या डील्स के बारे में ज़्यादा समझ नहीं है वो फंस जाते हैं बुरे एंजल्स के साथ। इसलिए एंजल्स पर रिसर्च करना बहुत ज़रूरी होता है कि अगर आप उनके साथ डील कर रहे हो तो एक अच्छी डील मिलनी चाहिए। एंड ये शार्क टैंक की एक्चुअली बड़ी एक देन है हमारे देश के लिए क्योंकि लोगों को गुड डील्स और बैड डील्स के फ़र्क के बारे में पता चला कि ऐसे भी होता है। अ, अभी ये हो गया शार्क टैंक का एग्ज़ाम्पल those are angels अक्सर लोग क्या करते हैं एक एंजल राउंड रेज करते हैं अपनी कंपनी के लिए। मान लो उन्होंने एक करोड़ या दो करोड़ रुपए रेज किए फिर कुछ ग्रोथ दिखा देते खुद की स्टार्टअप की। यानी कि एक प्रोडक्ट बन गया या उनके यूजर्स आ गए या थोड़े से प्रॉफिट्स कमा लिए। फिर उन्हें ये लगता है कि अच्छा अभी मुझे और तेज़ी से ग्रो करना है या तेज़ी से प्रॉफिट्स कमाने उसके बाद या तो आप एक और एंजल राउंड कर सकते हो या आप एक वीसी के पास जा सकते हो। वीसी एक एंजल इन्वेस्टर की तरह है पर वो एक कंपनी है एक इंसान नहीं है। Correct fair to say that
It's a institution एक मतलब बहुत पूरा सिस्टम होता है।
जी।
एंड ऐसा होता है ना जैसे अब आप इन्वेस्टमेंट कमेटी होती है तो वो भी बड़े मज़े हुए लोग होते हैं इस इकोसिस्टम के तो वो भी बहुत वैल्यू ऐड करते हैं कि भैया इस business में दम है कि नहीं।
हम्म।
तो इसलिए जो आपको वीसी से सपोर्ट मिलता है आ, वो आपको इंडिविजुअल से कम मिलता है बिकॉज़ इट्स नेचुरल राइट कि अगर एक अकेला इंसान है और उसके लेट्स से तीस इन्वेस्टमेंट है वो कहाँ कहाँ पे हेल्प कर पाएगा या कहाँ पे देख पाएगा और हर स्टेज पे ना फाउंडर्स को बहुत अलग अलग मदद की ज़रूरत होती है बिकॉज़ हर स्टेज पे एक मोड़ आता है और उस मोड़ में आपको देखिए एंटरप्रेन्योरशिप जो है ना आपको ये सोचना पड़ेगा जैसे आप पूरी ज़िंदगी धुंधले धुंधले में चल रहे हैं, आपको कुछ कभी भी वो पूरी क्लैरिटी नहीं मिलेगी कि यही रास्ता अगर आप पकड़ोगे तो सब कुछ अच्छा हो जाएगा, राइट?
जी। जी।
हर टाइम आपको इम्परफेक्ट इन्फॉर्मेशन होती है, उस पर आपको डिसीजन लेना होता है और वो डिसीजन आपको या तो पूरी कंपनी बंद हो सकती है या आप बिल्कुल बड़े बन सकते हो।
हम्म।
और बहुत फाउंडर्स ने ये जो जिसको हम कहते हैं काउंटर इंट्यूटिव, विच मीन्स कि जो उस समय जो बात मानी जाती है कि ये अगर करोगे तो ठीक होगा, उसके बिल्कुल विपरीत चीज़ करी होती है एंड वहाँ पे बहुत अच्छा वो आउटकम निकलता है।
हम्म।
बट वो करने के लिए आपको बहुत लोगों का सपोर्ट चाहिए होता है, जो एक एंजल इन्वेस्टर के पास वो कम टाइम होता है, क्योंकि अगर आप बहुत जगह पे इन्वेस्टेड हैं। पहले क्या होता था इंडिया में कि इतने वीसीज होते नहीं थे, तो वीसीज भी जैसे मैंने पहले बोला अलग अलग स्ट्रैटेजीज होती हैं। किसी की स्ट्रैटेजी हो सकती है कि भैया आप पेपर प्लान ले आओ, कोई अच्छा सा आइडिया ले आओ, हम उस पर भी इन्वेस्ट कर देंगे, ठीक है। कुछ वीसीज होते हैं जो बोलते हैं कि हमारे को थोड़ा सा रेवेन्यू देखना है, कुछ देखना है कि कुछ आपने करा है कि नहीं करा है, ठीक है। तो वो अलग टाइप के वीसी होते हैं। फिर होते हैं कि जो जैसे आप बोल रहे थे कि थोड़ी ग्रोथ और हो जाए तो वो वीसीज भी होते हैं।
हम्म।
इंडिया में पहले जो बहुत अर्ली स्टेज वाले वीसीज थे वो नहीं होते थे, क्योंकि वहाँ पे रिस्क आपको बहुत बढ़ जाता है कि आप पेपर प्लान पे किसी को पैसा दे रहे हो। एंड अगेन आपको उस तरह के एलपी चाहिए होते हैं जो आपकी उस विजन के साथ वो अलाइंड हो।
ये ये फिर से थोड़ा सा समझाना होगा।
हाँ।
मतलब basically as a VC firm आपके खुद के भी investors होते हैं।
हाँ जी।
ये investors अक्सर अल्ट्रा एच एन होते हैं और फैमिली फंड्स।
तो नहीं, तो तीन चार तरह के होते हैं। एक होते हैं family offices, it could be individuals हो सकते हैं, जैसे बहुत सारे जो फाउंडर्स हैं, आप अगर पंद्रह बीस साल से या तीस साल से जो first generation of entrepreneurs India में बने थे, तो उनके अब बहुत सारे पैसे उन्होंने बना लिए हैं।
ji.
वो जो फाउंडर्स हैं जो इन्वेस्ट कर रहे हैं फाउंडर्स में, आज के फाउंडर्स में, वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वो उस दौर से गुजर चुके हैं, उनको पता है कितना मुश्किल होता है। और इंडिया में business के लिए इक्विटी का पैसा मिलना बहुत बहुत मुश्किल है। मतलब I would say it's almost impossible. India में अभी तक जो पैसे मिलते थे किसी business को, फॉरगेट startups, एंटरप्रेन्योर्स, किसी भी business को, आप अपने किसी अमीर दोस्त या किसी रिश्तेदार के पास जाते थे, वो ब्याज पे आपको पैसा मिलता था और आपको वो पैसा लौटाना पड़ता था। जो इक्विटी है वो बहुत नई चीज़ है इंडिया के लिए। तो मेरे को बहुत लोग बोलते हैं कि आप पैसा दे दोगे बस और कुछ नहीं लोगे हमसे? सो ऐसे नहीं, कुछ नहीं लेंगे बिकॉज हमने इक्विटी ली है आपसे। तो वो बहुत एक नया तरीका है इन्वेस्ट करने का। तो वो जो होता है वो फाउंडर को थोड़ा सा उसको फ्रीडम मिल जाती है, उसको इंडिपेंडेंस मिल जाती है कि वो किसी तरह से भी अपना business बना सकता है, क्योंकि वो पैसे मेरे को नकद के साथ, मतलब वो वापस नहीं करने हैं, वो जब एग्जिट मिलेगा तब मेरे को पैसे मिलेंगे, राइट?
ये फिर से पॉज करके समझाना पड़ेगा।
हाँ, चलिए।
तो बेसिकली आपके investors आपको पैसे दे देते हैं।
हम्म।
अभी उनके पास पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज के भी ऑप्शंस होते हैं, यानी कि हाँ, मतलब कहीं भी पैसे डाल सकते हैं, एक बिल्डिंग खरीद सकते हैं, रियल एस्टेट खरीद सकते हैं, ज़मीन खरीद सकते हैं,
उनके पास सब ऑप्शन होते हैं, आपके खुद के business में भी पैसा डाल सकते हैं।
पर वो ये चूज करते हैं कि नहीं चलो एक वीसी फर्म के पास जाकर हमारे पैसे वहाँ इन्वेस्ट कर देते हैं ताकि वहाँ बहुत तगड़े रिटर्न्स मिले। जैसे हाई रिस्क हाई रिटर्न नाम की एक फाइनेंशियल स्ट्रैटेजी होती है। कहते हैं कि अगर आप ट्वेंटीज में हो और if you can afford it, आपको हाई रिस्क हाई रिटर्न वाली इन्वेस्टमेंट्स करनी चाहिए, क्योंकि आपकी शादी नहीं हुई है, <laughs> आपके बच्चे नहीं है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज नहीं है। तो ये उस लेवल पर जाकर would you say high risk high return होता है?
It is high risk high return. तो फैमिली ऑफिसेस, एंटरप्रेन्योर जो उन्होंने अपना पैसा बना लिया है, देन फंड ऑफ फंड्स होते हैं, इंडिया uh, में अभी थोड़े कम हैं, बट ग्लोबली ये स्ट्रैटेजी होती है। फंड ऑफ फंड्स, फंड्स में पैसा डालते हैं टू डिप्लॉय। फिर सॉवरन फंड्स होते हैं, विच मीन्स कि उस देश का एक फंड बना होता है, again it's a fund of fund. फिर एंडाउमेंट्स होते हैं, वो नॉर्मली अमेरिका में ज़्यादा होते हैं, जो यूनिवर्सिटी एंडाउमेंट्स होते हैं, जैसे हार्वर्ड का एक एंडाउमेंट होगा।
ये आप एलपीज के बारे में बता रहे हो ना, मतलब कैसे कैसे तरह के कि कहाँ से आपके investors, ओके ठीक है
ये मैं सारे एलपीज के बारे में बता रही हूँ, ये अब पैसे पैसे आते हैं। हाँ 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 हाँ। तो आ, इन सब क्लास का जो आ, जो पैसे आते हैं, हर के साथ, हर एक के साथ अलग अलग मुश्किलें हमारे लिए होती हैं टू जस्टिफाई कि हमारे को वो पैसा क्यों मिलना चाहिए, और उतने ही उनके रिटर्न के जो कंडीशंस होते हैं वो और और मुश्किल होते हैं।
जी।
तो जब कोई वीसी किसी फाउंडर को मना करता है, एक बहुत ज़रूरी कारण होता है कि वो business उस तरह का रिटर्न दस साल में, आठ साल में ला पाएगा कि नहीं। बिकॉज़ um, आप, आपको सबसे जो सबसे इम्पॉर्टेंट क्राइटेरिया एक वीसी के लिए है एलपी की तरफ से इज़ कि आपको रिटर्न करना ही करना है पैसा at a certain rate, right?
जी।
जैसे आपने कहा बाकी सारे एसेट क्लास से ज़्यादा, बिकॉज इसमें रिस्क ज़्यादा है, राइट?
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर, चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।